नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शैली शर्मा और आप देख रहे हैं NJP haryana. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कल 17 अक्टूबर को नायब सैनी सरकार ने शपथ ग्रहण की थी और आज 18 अक्टूबर को नायब सैनी सरकार की कैबिनेट बैठक हुई थी और इस कैबिनेट बैठक में कई फैसले हुए और एक सबसे बड़ा अहम फैसला हुआ अनुसूचित जाति में वर्गीकरण को लेकर। अनुसूचित जाति में वर्गीकरण को लेकर क्या मायने रहे हैं, क्या इससे राजनीतिक लाभ मिलेगा भाजपा को, आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ है एनजेपी के प्रधान संपादक mahesh kumar vaid। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है। सर, आपका क्या मानना है, अनुसूचित वर्ग में वर्गीकरण को लेकर भाजपा सरकार को क्या फायदा होगा, कैसे देखते हैं आप?
शैली, भाजपा का कोई ये छुपा हुआ एजेंडा नहीं था। विधानसभा चुनाव जब अपने शिखर पर थे, चरम पर थे, विधानसभा चुनाव जब शुरू हुए थे, उसी समय भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने यह स्पष्ट कर दिया था कि अनुसूचित जाति के भीतर क्लास ए बी, यानी आप ये कह सकते हो जो वर्गीकरण किया जाएगा, ग्रुप ए और बी करके वर्गीकरण किया जाएगा।
जी,
जो वंचित वर्ग है उनको जो है प्राथमिकता जी दी, प्राथमिकता दी नहीं, शामिल तो सभी अनुसूचित जाति।
उनको भी शामिल किया जाएगा।
तो अनुसूचित जाति के भीतर जो कमजोर वर्ग रह गए, जिनकी तरक्की नहीं हो पाई, उन वर्गों को आ, लाभ देने के लिए तो ग्रुप ए और बी इसमें विभाजित किया जाएगा। ये भारतीय जनता पार्टी ने पहले ही कह दिया था। तो आज कैबिनेट की बैठक थी, शपथ के तुरंत बाद अगले ही दिन नायब सैनी सरकार चाह रही है कि तेजी से गति पकड़ें, काम हो। तो पहला तो फैसला उन्होंने चौबीस हजार नौकरियों का कह ही रखा था, तो उसके लिए कैबिनेट बैठक की जरूरत नहीं थी, वो तो वेटिंग में था।
जी जी जी, जो कल हो गया था, नोटिफिकेशन चले गए थे।
हाँ, वो शपथ के साथ ही कर दिया था। तो एक बड़ा फैसला हुआ, सरकार ने छाप छोड़ी, बिना खर्ची पर्ची की छाप छोड़ने का प्रयास किया है।
जी
कामयाबी कितनी रही ये तो अब कोई परीक्षा की तो घड़ी आनी नहीं, लेकिन अच्छा संदेश गया है। बहुत सारे ऐसे ज़िले हैं जहाँ नौकरियों की भरमार हुई है, बहुत सारे ऐसे परिवार गांव हैं जिनमें नौकरियों की भरमार हुई है। तो एक बड़ा फैसला सरकार की तरफ से वो आया कल शपथ के बाद। तो आज पहली कैबिनेट की बैठक थी, कैबिनेट की बैठक में ये बात रखी गई कि जो supreme court का फैसला है उसे लागू करेंगे। तो supreme court ने कहा था कि जो वंचित वर्ग है उनके लिए राज्य अपने नियम बना सकते हैं, तो अब नायब सरकार अपने नियम बनाएगी, ये कह दिया है। तो अभी हम देखते हैं जो अनुसूचित जाति में कुछ जातियां ऐसी है जो आरक्षण का लाभ ज़्यादा ले रही है। तो हरियाणा में जब हम बात करेंगे तो हरियाणा में बीस प्रतिशत आरक्षण है। तो इस बीस प्रतिशत आरक्षण में क्या नियम रहेगा, कैसे तय होगा, ये आने वाला समय बताएगा। सरकार ने अभी पूरा जो है गजट नोटिफिकेशन इस बारे में नहीं आया है, लेकिन सरकार ने मनसा स्पष्ट कर दिया कि हम वर्गीकरण करेंगे जो।
जी जी
तो अब इससे राजनीतिक लाभ की बात है, राजनीतिक लाभ तो भारतीय जनता पार्टी को इन चुनाव में मिला है।
जी
अनुसूचित जाति का थोड़ा बहुत वोट जो पूरा का पूरा कांग्रेस की तरफ समझा जाता था, अब उसमें कुछ सेंध भारतीय जनता पार्टी लगा चुकी है और अब ये जो वर्गीकरण करेंगे तो इससे निश्चित रूप से थोड़ा बहुत लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिल सकता है। लेकिन मैं समझता हूँ अनुसूचित जाति के जो संगठन है वो इस फैसले से शायद ज़्यादा खुश नहीं है, लेकिन अनुसूचित जाति के जो संगठन है उन पर विशेष जातियों का कब्जा है। जो अनुसूचित जाति में जो दबे कुचले लोग हैं वो शायद उतने मुख्य धारा में उन संगठनों में नहीं है, इसलिए अब इनका प्रभाव का तो अध्ययन बाद में होगा, लेकिन एक बड़ा फैसला है नायब सैनी सरकार का पहली कैबिनेट बैठक का।
अनुसूचित जाति में वर्गीकरण को लेकर क्या मायने रहेंगे, क्या इससे लोगों को फायदा होगा, क्या कहना है आपका?
शैली, हम यही बता रहे थे कि आ, कुछ जातियां हैं जिनको ज़्यादा लाभ मिला है आरक्षण का। आरक्षण कम नहीं होगा, आरक्षण वही बीस प्रतिशत जो निर्धारित है, शायद बीस ही है, तो वो पूरा का पूरा रहेगा, उसमें कमी नहीं आएगी। और जो नौकरियां जो वैकेंसी निकलेगी, अगर ग्रुप ए में नहीं मिली तो उनको ग्रुप बी से भर लिया जाएगा, और बी में नहीं मिली तो ए में भर लिया जाएगा, शायद ऐसा रहेगा। पूरे रूल रेगुलेशन तो अभी सामने आएंगे, लेकिन एक फैसले पर मोहर लगाई है आज कैबिनेट की बैठक में, और भी कई बड़े फैसले लिए गए हैं।
जो और बड़े फैसले लिए हैं उनके बारे में जरा बताइए, एक दो जो बड़े फैसले हुए हैं उनके बारे में लोगों को बताइए कि क्या बड़े फैसले हुए हैं, जैसे फ्री डायलिसिस को लेकर हैं, और भी कई बड़े फैसले हुए हैं। क्या कहना है?
देखो, एक तो आप बता रहे जो फ्री डायलिसिस को लेकर के, एक ये भी बड़ा फैसला है, गरीब जो लोग हैं उनको काफ़ी लाभ मिलेगा। डायलिसिस एक महंगी प्रक्रिया है, उसका लाभ मिलेगा। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है जो नायब सैनी ने कैबिनेट की मीटिंग के बाद कही है, एक तो उन्होंने वादा किया बिना खर्ची पर्ची की नौकरियां जारी रहेगी, तो ये बड़ी बात है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ये समझती है कि मनोहर सरकार के समय जो सिलसिला शुरू किया गया था बिना खर्ची पर्ची का, उससे इस चुनाव में काफ़ी लाभ मिला है और उसका जो लाभ मिला है उसी को देखते हुए घोषणा हुई है कि हम जो है बिना खर्ची पर्ची का जो है वो सिस्टम है वो जारी रखेंगे। और शैली, एक बड़ा फैसला आज की कैबिनेट का है, जो विधानसभा सत्र अभी जल्दी शुरू होने वाला है, एक दो दिन में तारीख भी उसकी तय कर ली जाएगी। तो विधानसभा सत्र आएगा, उसमें सरकार कुछ न कुछ नए अमेंडमेंट लेकर के आएगी, कुछ कानून बनाने के लिए प्रस्ताव लेकर के आएगी। तो इस सत्र पर सबकी निगाह टिकी रहेगी। तो पहला सत्र होने वाला है, उसकी तारीख तय होगी, उसके बाद सारी चीज़ हम भी आपके सामने बताएंगे।
अगर हम किसानों के हित की बात करें तो आज भी नायब सैनी ने एमएसपी को लेकर एक बड़ी बात कही है कि दाना दाना हम खरीदेंगे एमएसपी पर, उस पर आप क्या कहेंगे?
शैली, एमएसपी का इशू चुनाव में खूब उठा था। जो कांग्रेस ने एमएसपी एमएसपी की गारंटी दी थी। एमएसपी मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य। तो मतलब इससे नीचे आपका दाना, आपका जो खाद्यान्न है, आपकी जो फसल है वो नहीं बिकेगी। जो नायब सैनी सरकार क्या कह रही है सत्ता में आने के बाद में, गारंटी संवैधानिक रूप से, कानूनी रूप से नहीं दे रही है, लेकिन वादा कर रही है कि दाना दाना खरीदेंगे। और इसका वादा किस आधार पर कर रही है, वो कांग्रेस सरकार के समय जो खरीद हुई थी उसकी तुलना में अपनी सरकार, जो मनोहर सरकार के समय जो खरीद हुई, उसका आंकड़ा पेश कर रही है। निश्चित रूप से ये आंकड़ा जो है मनोहर सरकार का जो भारी है, भाजपा सरकार का भारी, कांग्रेस की तुलना में ज़्यादा खरीद हुई है। बाजरे की फसल का तो जो हम बात करेंगे तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ज़्यादा समर्थन मूल्य मिला है। तो एमएसपी को लेकर के नायब सैनी यही कहना चाह रहे थे कि उनकी सरकार दाना दाना खरीदेगी, किसानों को परेशान नहीं किया जाएगा। और नमी को लेकर भी उन्होंने काफ़ी कुछ कहा है कि धान में जो नमी है या बाजरे में जो नमी है उनको लेकर के सरकार का रुख लचीला रहेगा, इसका लाभ निश्चित रूप से किसानों को मिलेगा। जो
हम एक बात जानना चाहेंगे, जो अनुसूचित जाति में वर्गीकरण को लेकर नायब सैनी सरकार ने फैसला किया है उस पर विपक्ष की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। आपका क्या मानना है, क्या विपक्ष इससे संतुष्ट है या इसके खिलाफ है? क्या कहना है आपका?
शैली, सभी फूक फूक कर कदम रख रहे हैं, इस मामले को सब अनुसूचित जाति संगठनों पर ही छोड़ रहे हैं। बहुत ज़्यादा मुखर होकर के कोई भी अपनी प्रतिक्रिया नहीं व्यक्त कर रहा है। भारतीय जनता पार्टी ने स्ट्रेट फॉरवर्ड निर्णय ले लिया कि अपना लागू करेंगे जो, तो भाजपा भी अब लागू कैसे करती है, ये एक बार लागू हो जाने तो उसके बाद इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता विपक्ष मुखर होकर के किसी तरह का विरोध करेगा। विपक्ष अनुसूचित जाति संगठनों के विरोध का इंतजार करेगा, उनकी प्रतिक्रिया का इंतजार करेगा, उसी के बाद में कोई अपनी प्रतिक्रिया।
फिर उनके सपोर्ट में खड़ा होगा कि मतलब आपका ये कहना है कि जो विपक्षी दल है वो अनुसूचित जाति संगठनों के रुख के आधार पर ही अपना रुख तय करेगा।
हाँ। हाँ बिल्कुल, जो पहले इंतजार करेंगे, जो उसके आधार पर ही तय करेंगे जो।
धन्यवाद सर। ऐसी ही तमाम चर्चाओं के साथ जुड़ने के लिए देखते रहिए NJP haryana. धन्यवाद।